पूरी जानकरी वीडियो को एंड तक जरूर देखना इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजी और वीडियो को लाइक कर दीजी दोस्तो बजरंग दल के कारी करता को दो बदमासों ने सौप के भार बुला कर सिर में गोली मार दी सौप से लोग भार आए तो युवक सड़क पर पड़ा हुआ मिला था लोग उसे नजदी के होस्पिटल में ले गई जहां डाक्टरों ने उसे म्रत वोसित कर दिया गटना उदयपुर के अंबा माता इलाके में सोमवार रात आठ बजे की है जानकरी के अनुसार 38 साल का राजो उर्फ राजेंदर परमार बजरंग दल के जिला सहियोजक रह चुका है वे प्रॉपर्ट्री वेवसाई था जिसके कारण क्याई लोगों से उसका विवात चल रहा था सूचना पर बड़ी तादाद में हिंदू संगठन के कारीकरता भी अस्पताल पहुंच गई एसपी चंदर सिल ठाकुर समेत कैई पुलिस अधिकार भी होस्पिटल पहुंचे गोली मारने वाले बदमास कौन थे और हत्या के कारणों का पता नहीं चल पाया है पु थोड़ी देर बाद उदर से गुजर रही लोगों को परमार सडक पर अचेत मिला था दोस्तो हम आपको बता दे कि राजू की गौवंस बचाने के साथ ही हिंदू संगठन के प्रमुक पदाधिकारी के रूप में उसकी पहचान थी राजू को अपने उफर फाइरिंग होन जमीन को लेकर विवाद चल रहा था फिलाल दिलिपनाथ तो सेंटरल जेल में है कहा जा रहा है कि दिलिपनाथ ने अपने गुर्गों से कहकर ये हत्यक करवाई है तो दूस्तों आप क्या सोचते हो इस पूरी घटना को लेकर कॉमेंट सेक्शन में अपने राय जरूर दें आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद वंदे मात्रम